आज मैं आपको बताऊंगा green screen हम कैसे रिमूव करेंगे और प्लस अपनी फुटेज की लाइटिंग अपने बैकग्राउंड से कैसे मैच करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप लोग? तो जैसे कि आप लोग जानते हैं, लास्ट क्लास में मैंने आपको नंबर Animation के बारे में बताया था। तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो क्लास देख सकते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कॉम्पोजिशन क्रिएट कर लेंगे। अभी इसको यहाँ पर हाइड कर देते हैं ट्रांसपेरेंसी को, और इस कॉम्पोजिशन में जो हमारी फुटेज है उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे। अभी इसको रिसाइज करेंगे। रिसाइज करने की शॉर्टकट की ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ। Control option shift H Mac के अंदर रहेगी और कंट्रोल ऑल्ट शिफ्ट एच विंडोज़ के अंदर रहेगी। अब मुझे यहाँ पर जो ये green screen है वो रिमूव करनी है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इफेक्ट्स एंड प्रीसेट पे जाएंगे। तो यहाँ पर हम सर्च करेंगे की, और यहाँ पे हमारे पास की लाइट 1.2 है, इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे और अप्लाई करेंगे अपनी फुटेज के ऊपर। और जो हमारा ये स्क्रीन कलर का ऑप्शन है, इसके ठीक सामने आपको कलर पिकर मिल जाएगा, उसको सेलेक्ट करेंगे और जो ग्रीन कलर है वो सेलेक्ट कर लेंगे। ठीक है, अभी यहाँ पर देखिए हमारी जो वीडियो है उसमें से ग्रीन कलर तो रिमूव हो गया है, लेकिन आप ये मत सोचिए कि ये परफेक्टली रिमूव हो गया है। अभी यहाँ पर देखिए जैसे ही आप टॉगल ट्रांसपेरेंसी ग्रिड को ऑन करते हैं, अब यहाँ पर ये देखिए हमारा जो सब्जेक्ट है वो भी ट्रांसपेरेंट हो गया है। ठीक है, इसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, व्यू पे जाएंगे, इसको हम करेंगे स्क्रीन मैटे। स्क्रीन मैटे वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ पे हमारा जो क्लिप ब्लैक है उसको इंक्रीज करेंगे जहाँ तक हमारा ये बैकग्राउंड रिमूव प्रॉपर होना जाए। ठीक है, अब जो हमारा क्लिप वाइट है उसको डिक्रीज करेंगे। तो जो हमारा जो ये कैरेक्टर है, ये कैरेक्टर हमें कंप्लीट वाइट चाहिए। हमें ये तब तक डिक्रीज करना है जब तक ये हमारा वाइट में ना आ जाए कंप्लीट, इतना। ठीक है, तो ये हमारे पास ब्लैक एंड वाइट की फॉर्म में आ गया है। हमें यहाँ पे इसको ब्लैक एंड वाइट की फॉर्म में क्यों लेके आना पड़ा है, क्योंकि वाइट का मतलब होता है present of all colours, black का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ ऑल कलर्स। तो हमारा वाइट वाला जो एरिया है वही विजिबल होगा और हमारा जो ब्लैक वाला एरिया है वो रिमूव हो जाएगा या फिर हाइड हो जाएगा। ठीक है, देन इसके बाद हम करेंगे यहाँ पे इंटरमीडिएट रिजल्ट। फाइनल रिजल्ट नहीं करना होता है यहाँ पे, क्वालिटी अच्छी नहीं देगा ये, इंटरमीडिएट रिजल्ट ही करते हैं हमेशा। इंटरमीडिएट रिजल्ट पे क्लिक कीजिए तो हमारा जो ट्रांसपेरेंसी आ रही थी वो हट जाएगी यहाँ पर। अब यहाँ पे देखिए हमारा बैकग्राउंड जो ग्रीन कलर का बैकग्राउंड था वो तो रिमूव हो गया, लेकिन हमारे जो एजेस हैं और ग्रीन कलर के एक रिफ्लेक्शन आ रहा है पूरे सब्जेक्ट के ऊपर। तो इसको हम कैसे फिक्स करेंगे, यहाँ पर हम डालेंगे एडवांस स्पिल सप्रेसर। जैसे आप अप्लाई करते हैं ऑटोमेटिक वो रिमूव कर देगा। ठीक है, यहाँ से आप सप्रेसर का अमाउंट कंट्रोल कर सकते हैं। अभी हमारे जो एजेस हैं, एजेस पे हमारे ब्लैक कलर दिख रहा है, ठीक है? तो ये देख रहे हैं। तो ये ब्लैक कलर रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे सैंपल चोकर। आप चोकर टाइप कीजिए और यहाँ पे आप सैंपल चोकर को अप्लाई कर दीजिए अपनी फुटेज के ऊपर। और यहाँ पे जैसे जैसे आप अब वैल्यू इंक्रीज करेंगे चोकर मैटे की, तो ये देखिए आपके एजेस के जो ब्लैक कलर है वो रिमूव होना शुरू हो जाएगा। अब एजेस हमारे शार्प आ रहे हैं, तो इसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, हम अप्लाई करेंगे की क्लीनर। की टाइप कीजिए की क्लीनर, यहाँ पर देखिए की क्लीनर को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे यहाँ पे। अब यहाँ देखिए हमारा जो शार्पनेस थी वो तो हट गई है, लेकिन थोड़ा यहाँ पे हेयर्स पे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। इसको फिक्स करने के लिए जो की क्लीनर है उसकी ये रेडियस को इंक्रीज़ कर देंगे थोड़ा सा, अल्फ़ा कॉन्ट्रास्ट को सेवेंटी और सिक्सटी परसेंट कर देंगे, ठीक है। और इसका एज रेडियस को थोड़ा कम कर लो, रिड्यूस जिटर अनेबल कर दिया और स्ट्रेंथ थोड़ी सी कम कर दी। सैंपल चोकर जो था हमारा हल्का सा इंक्रीज कर दो इसको, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपना green screen रिमूव करेंगे। तो ये तो हो गया हमारा green screen रिमूव करने का प्रोसेस। अब मुझे यहाँ पे बैकग्राउंड ऐड करना है। प्रोजेक्ट पे जाएंगे, हमारे पास एक इमेज है हॉस्पिटल की, वो मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप करके बैकग्राउंड में डाल दिया। और जो हमारे फुटेज है, जो हमारा सब्जेक्ट है, उसका साइज़ इंक्रीज कर देंगे, इतना कर दिया। रियल में देखिए जब भी आप फोटोज़ क्लिक करेंगे ना, और हमारा सब्जेक्ट फोकस में रहता है और बैकग्राउंड हमारा ब्लर हो जाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए कैमरा लेंस ब्लर को अप्लाई कर देंगे बैकग्राउंड पे। इंक्रीज करो हल्का सा ब्लरनेस इतना, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए हमारे पास बैकग्राउंड ब्लर हो गया है, green screen रिमूव हो गई है, लेकिन अभी भी मुझे कमी लग रही है। वो क्या है, हमारी जो लाइटिंग और कलर है वो मैच नहीं कर रहा है हमारे बैकग्राउंड से अपने सब्जेक्ट का। तो उसको फिक्स करने के लिए क्या करेंगे, तो हम अप्लाई करते हैं लेवल्स अपनी फुटेज के ऊपर। और यहाँ पर देखिए हमारे पास एक ऑप्शन होता है show channel and colour management settings, आप इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर देखिए अलग अलग चैनल्स है, red channel, green channel, blue channel, alpha channel, ठीक है। तो मुझे सिर्फ रेड, ग्रीन, ब्लू की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। तो एक एक करके यहाँ पर हम इसके सेटिंग्स के थ्रू प्ले करेंगे। और यहाँ पे जो लेवल्स है, लेवल्स में देखिए चैनल्स में यहाँ पर भी हमारे पास आर जी बी ये तीनों चैनल्स हैं। तो यहाँ पर मुझे करना क्या है, मैं सबसे पहले यहाँ पर इसको रेड कर दूंगा। तो अब यहाँ पर देखिए तो हमारा जहाँ जहाँ पर रेड कलर रहेगा वो हमारा वाइट दिख रहा है, जहाँ हमारे डार्क रेड कलर है वहाँ पर वो हमारा ब्लैक दिख रहा है। वो कलर मैच करवाना हो अपने फुटेज से। तो यहाँ पर देखिए जैसे कि ये हमारा वाइट कलर है और यहाँ पर जो हमारा वाइट कलर है वो डल है, तो यहाँ पर भी मैं इसको रेड ले लूँगा और यहाँ पर भी हम, हमने रेड लिया हुआ है। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास जो ये तीन एरोज़ हैं, तो ये हमारा शेडो के लिए हो गया, ये हमारा मिड टोन है, ये हमारा हाईलाइट है। हाईलाइट को मैं जैसे ही शिफ्ट करता हूँ तो इस तरीके से देखिए ये आ गया है।
और शेडो को भी आपको डार्क करना है मैच कराने के लिए। तो ये देखिए हमारा ये कलर इस तरीके से मैच हो गया है। तो वाइट हमारा इस वाइट से मैच कर रहा है, ब्लैक हमारा ब्लैक से मैच कर रहा है। थोड़ा सा और डार्क कर देते हैं। नेक्स्ट आता है ग्रीन, सेम यहाँ पर भी ग्रीन सेलेक्ट कर लेंगे। अब ग्रीन को भी इसी तरीके से मैच कराना है, ठीक है। ग्रे मिड टोन को भी शिफ्ट करेंगे थोड़ा यहाँ पर, ठीक है। ग्रे देखिए, ग्रे इसका मैच हो रहा है, ग्रे यहाँ पर भी मैच हो रहा है, डार्कनेस का भी इसका डार्क कलर मैच हो रहा है और वाइट भी इसका वाइट से मैच हो रहा है। तो इस तरीके से ग्रीन चैनल भी हमारा मैच हो गया है। अब आते हैं ब्लू पे, यहाँ पर भी ब्लू ले लेंगे। तो जो अब ये देखिए कितना ज़्यादा ब्राइट है, क्योंकि ब्लू कलर बहुत ज़्यादा था हमारे सीन में, तो इसलिए हमें यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग लाइट सेट करनी है। तो वो कैसे करेंगे, सिंपल इसको ब्लू करके रखा, देन ब्राइट करेंगे इस तरीके से। ये हो गए तीनों चैनल मैच। अब यहाँ पर देखिए इसको आरजीबी पे लेके जाइए वापस। तो ये देखिए हमारा जो फुटेज है वो हमारे बैकग्राउंड से लगभग मैच हो गई है। अब जो अभी आपको थोड़ी बहुत कमी लगती है उसको फिक्स करने के लिए, क्योंकि ग्रीन कलर मुझे ज़्यादा दिख रहा है, तो ग्रीन पे जाएंगे और यहाँ पे भी ग्रीन पे जाएंगे और इसका जो ग्रीन कलर है वो थोड़ा सा कम कर दो यहाँ पर इतना, तो ये ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा था, ठीक है, इतना रखा। अब कर अप्लाई करके देखो, आरजीबी पे जाएंगे, ये देखिए। तो इस तरीके से आप अपनी फुटेज का कलर मैच कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी फुटेज का जो लाइटिंग है, तो इस तरीके से आप अपनी फुटेज की लाइटिंग सेट कर सकते हैं अपने बैकग्राउंड के थ्रू। तो इस तरीके से आप अपनी फुटेज की लाइटिंग मैच करा सकते हैं अपने बैकग्राउंड से लेवल्स और इन चैनल्स के थ्रू, ठीक है। तो आज के लिए इतने काफ़ी है। अगर आपको आज की क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा जिससे कि नेक्स्ट क्लास का नोटिफिकेशन ज़रूर आए। तो चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।